सभी का UMMEED LAW CLASSES में बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है दोस्तों। तो देखिए, आप सभी के लिए लॉ फाउंडेशन बैच चलाया जा रहा है, तो जितने भी जुडिशरी एस्पिरेंट है, क्लेट एस्पिरेंट है, एलएलबी स्टूडेंट है, अदर एस्पिरेंट है, तो प्री प्लस मेन बैच आपका चलाया जा रहा है दोस्तों, जो 25 हाई कोर्ट्स के लिए, 25 हाई कोर्ट्स के लिए ऑल इंडिया जुडिशियल एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण आपका कोर्स है, बैच है। तो जितने भी मेजर एक्ट्स है वो आ जाएंगे, माइनर आ जाएंगे, लोकल लॉ आ जाएंगे हर एक स्टेट के। साथ ही साथ में हिंदी और इंग्लिश आपको पो-, पता है बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। कईयों में प्री मेन दोनों में आती है, किसी में ओनली मेन में ही आ जाती है, ठीक है। जी के जी एस आ जाता है, करंट अफेयर, तो उसकी भी तैयारी आपको करवाई जाएगी। जजमेंट को किस प्रकार से लिखना है, क्या गलतियां आपसे हो जाती है उसको रिमूव किया जाएगा, ऐसे राइटिंग लिखने का तरीका आपको बताया जाएगा, टेस्ट सीरीज और नोट्स ये भी आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो आप लोग भी इसके लिए तैयार हो जाइए। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, डाउनलोड करना है UMMEED CLASSES की ऐप पर, जुडिशरी वाले सेक्शन में जाना है, वहां पर ये कोर्स आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो देखिए, भारतीय साक्ष्य अधिनियम है दोस्तों, ये क्या है? भारतीय साक्ष्य द्वितीय विधेयक, भारतीय साक्ष्य द्वितीय विधेयक है दोस्तों। इसको सही कर लेते हैं, कोई बात नहीं। विधेयक 2023, द भारतीय साक्ष्य सेकंड बिल 2023 की हम बात करते हैं। तो बात कर लेते हैं इसमें पार्ट्स कितने हैं दोस्तों। इसमें टोटल पार्ट्स आपके कितने हैं? इसमें आपके 4 पार्ट्स हैं। चैप्टर्स की हम बात करें तो कितने हैं? 12 हैं। सेक्शंस की हम बात करें तो कितने हैं? 170 है। और शेड्यूल की हम बात करें तो कितना है? एक ही शेड्यूल आपका दिया हुआ है। ये पूरी रूपरेखा हो गई। असेंट कब मिली थी? तो असेंट मिल गई थी 25 दिसंबर 2023 को, ठीक है। एनफोर्समेंट की बात करें तो दोस्तों अभी तो खबर ये आ रही है कि जहां पर पूर्ण रूप से सारी चीजें अवेलेबल है, जहां पर कार्रवाइयां की जा सकती है, वहां पे पहले एनफोर्स होगा। लेकिन हमारे एक्ट में जो दिया हुआ है तो मैं भी वही लिखूंगी, क्योंकि हम भी इधर उधर की बातें नहीं करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि लॉ किस पे चलता है। लॉ तो सटीकता पे चलता है, लॉजिकली नहीं चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट जब नोटिफाई कर देगी वो एनफोर्समेंट डेट आपकी हो जाएगी। तो ये देखिए पूरा एक मैंने आपका परफॉर्मा बता दिया है, एक पूरी रूपरेखा बता दी है। बात करते हैं हम आरजेएस की। तो आरजेएस का नोटिफिकेशन बहुत जल्द आने वाला है दोस्तों। तो राजस्थान जुडिशियल सर्विस, उम्मीद है तो जुडिशरी है दोस्तों। तो कंप्लीट कोर्स के साथ में टेस्ट सीरीज मिलेगी आपको, पीवाईक्यूज, यानी कि आप कोर्स ले लिए तो अलग से कोई टेस्ट सीरीज लेने की जरूरत नहीं है, अलग से कोई नोट्स लेने की जरूरत नहीं है, कोई एक्स्ट्रा चार्ज आपसे नहीं लिया जाएगा, सबका समागम इसी में ही है दोस्तों। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स आपको सॉल्यूशन करवाए जाएंगे, एमसीक्यूज करवाए जाएंगे, कहाँ कहाँ मिस्टेक्स हो जाती है उसको रिमूव करवाया जाएगा। तो UMMEED CLASSES के साथ में आप जुड़िए, एक ही प्रयास में आप हो सकते हैं सफल। जैसा बो-, बोला जाए वैसा आप करते रहिए तो आपका काम भी अच्छा हो जाएगा। देखिए बात हम आज करेंगे सेक्शन 57, धारा जो आपकी 57 है, जो कि प्राथमिक साक्ष्य यानी Primary Evidence की बात करता है। किसकी बात करता है? Primary Evidence की बात करता है। और दोस्तों ये पार्ट नंबर आपके कहाँ दिया हुआ है? 3 में दिया हुआ है, जो ऑन प्रूफ की बात करता है। किसमें दिया हुआ है? ऑन प्रूफ की बात करता है। और ये चैप्टर नंबर 3 से लेकर के 6 तक आपका चैप्टर इसमें दिया हुआ है। और बात करते हैं इसकी, तो ये कौन से चैप्टर से लिया गया है? ये आपका लिया गया है चैप्टर नंबर 5 से लिया गया है, जिसका नाम क्या है? डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। क्या है? डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। एविडेंस है जो आपका कहाँ से चलता है? 56 से लेकर के 93 तक आपका चलता है दोस्तों। तो देखो ऐसे अगर इस तरह से अगर आप पढ़ते हो तो हमको समझ में भी आ जाता है, रिवीजन हमारा बहुत फास्ट हो जाता है। तो 57 जो आपके प्राथमिक साक्ष्य की बात कर रहा है, Primary Evidence, इसी के बारे में हम बात करते हैं। एक बात और इसमें रह गई है दोस्तों, तो एक बात क्या रह गई है मैम? देखो इसकी हम बात कर लेते हैं कि इसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर इसमें आपके 7 तो एक्सप्लेनेशन आपके दिए हुए हैं दोस्तों, यानी कि स्पष्टीकरण, ठीक है, और एक आपका दृष्टांत दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है? दृष्टांत दिया हुआ है, that is illustration, ठीक है। बाकी आपका सेक्शन में जो नॉर्मली दिया हुआ है वो दिया हुआ है, ठीक है। और इससे पहले जो मूल बात इसकी कही गई है कि Primary Evidence क्या है, उसके बारे में आपको दिया हुआ है। तो इंपॉर्टेंट बात क्या है? इंपॉर्टेंट ये है कि एक्सप्लेनेशन कितनी है? 7, दृष्टांत कितना है? 1। पहले कितनी एक्सप्लेनेशन थी? 2 ही एक्सप्लेनेशन थी दोस्तों। पहले कितनी एक्सप्लेनेशन थी? पहले आपकी 2 ही एक्सप्लेनेशन थी, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अब ये भारतीय न्याय संहिता 2023, ये फ्री बैच आपका चलाया जा रहा है दोस्तों, जिसमें complete course, topic wise test, panel PDF, test series और नोट्स, और 25 हाई कोर्ट्स की आप तैयारी कर रहे हो तो आपको पता है ऑल इंडिया जुडिशियल एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो ये भी आप कर सकते हैं। और ये आपके लिए है फ्री, फ्री, ठीक है, अलग से इसलिए लिखा है, क्या पता यहाँ नजर नहीं जाए तो यहाँ चल रहा है, ठीक है। तो communityservice, तो इसमें टॉपिक वाइज आपको बूंद बूंद से इसमें भी घड़ा भर दा-, भर दिया जा रहा है। इसकी भी अगर आपको पीडीएफ्स वगैरह चाहिए आप तो आप रजिस्टर्ड कराइए, UMMEED LAW CLASSES से डाउनलोड करिए और अपने को रजिस्टर्ड करवाइए, इसकी पीडीएफ्स आपको वहां पे मिल सकती है। चलिए आगे देखिए, मिलेगी। सेक्शन नंबर 57 प्राथमिक साक्ष्य की बात करता है। तो प्राथमिक साक्ष्य क्या होता है? तो देखिए, प्राथमिक साक्ष्य नाम से ही समझ में आ रहा है प्राथमिक साक्ष्य क्या होता है। प्राथमिक साक्ष्य से न्यायालय के निरीक्षण के लिए, न्यायालय के निरीक्षण के लिए पेश की गई दस्तावेज स्वयं अभिप्रेत है, स्वयं अभिप्रेत है, उसे ही हम क्या कहते हैं, प्राथमिक साक्ष्य कहते हैं। अब इसमें कुछ स्पष्टीकरण दिए हुए हैं कि प्राथमिक साक्ष्य क्या-क्या हो सकते हैं, भी क्या-क्या शामिल है। तो स्पष्टीकरण एक ये कहता है कि जहां की कोई दस्तावेज कोई मूल प्रतियों से निष्पादित है,
कोई कहीं
जहां की कोई दस्तावेज कई मूल प्रतियों में निष्पादित है, वहां हर एक मूल प्रति उस दस्तावेज का प्राथमिक साक्ष्य कहलाता है। दूसरा क्या कह रहा है, कोई दस्तावेज प्रतिलेख में निष्पादित है और हर एक प्रतिलेख पक्षकारों में से केवल एक पक्षकार या कुछ पक्षकारों द्वारा निष्पादित किया गया है, वहां हर एक प्रतिलेख, एक प्रतिलेख उन पक्षकारों के विरुद्ध जिन्होंने उसका निष्पादन किया है प्राथमिक साक्ष्य है। अब ये इंक्लूसिव डेफिनेशन कहला रहा है। ये मूल प्रतियां निष्पादित करने के लिए तो उसकी बहुत सारी मूल प्रतियां बनाई गई, तो मूल प्रति, हर एक मूल प्रति प्राथमिक साक्ष्य है। यहाँ प्रतिलेख की बात कर रहा है तो हर एक प्रतिलेख क्या हो गया, प्राथमिक साक्ष्य हो गया। दूसरी बात देखिए, जहां की अनेक दस्तावेजें एक रूपात्मक प्रक्रिया, एक ही प्रक्रिया के रूप द्वारा बनाई गई है, जैसा कि मुद्रण, शिला मुद्रण या फोटो चित्रण में होता है, वहां उनमें से हर एक शेष सबकी अंतर्वस्तु का प्राथमिक साक्ष्य कहलाता है। किंतु जहां वे सब किसी सामान्य मूल की प्रतियां हैं, वहां वे मूल की अंतर्वस्तु का प्राथमिक साक्ष्य नहीं है। दोस्तों क्या बोल रहा है,
तीन जो बोला है।
स्पष्टीकरण तीन क्या कह रहा है दोस्तों कि अनेक दस्तावेजें एक रूपात्मक प्रक्रिया द्वारा बनाई गई है, ठीक है। तो जो फोटो होगा, चित्रण होगा, शिला मुद्रण है, वो एक दूसरे का तो प्राथमिक साक्ष्य है, लेकिन ये वे सब किसी सामान्य मूल की प्रतियां हैं, तो वहां वे मूल की अंतर्वस्तु का प्राथमिक साक्ष्य नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो स्पष्टीकरण नंबर चार क्या कह रहा है, जहां कोई इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल अभिलेख सृजित या भंडारित किया गया है, इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल अभिलेख क्या किया गया, सृजित और भंडारित किया जाता है, ऐसा भंडारण एक साथ या पश्चातवर्ती रूप से अनेक फाइलों में किया जाता है, तो हर एक फाइल क्या कहलाती है, उनमें से प्राथमिक साक्ष्य कहलाती है। क्या कहलाती है? प्राथमिक साक्ष्य कहलाती है। तो तीन हो गया, चार हो गया। अब स्पष्टीकरण नंबर पांच देखो, जहां कोई इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल अभिलेख समुचित अभिरक्षा में, कस्टडी में है, से प्रस्तुत किया जाता है, तो ऐसा इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल अभिलेख प्राथमिक साक्ष्य है जब तक कि वह विवादग्रस्त नहीं हो। अगर वो विवादग्रस्त है तो नहीं होगा, अन्यथा है। स्पष्टीकरण छह क्या कह रहा है, जहां किसी वीडियो रिकॉर्डिंग को इलेक्ट्रॉनिक प्रारूप में एक साथ भंडारित किया जाता है और किसी अन्य व्यक्ति को पारेषित या प्रसारित या अंतरित किया जाता है, तो हर एक भंडारित रिकॉर्डिंग प्राथमिक साक्ष्य कहलाता है। एक ही रिकॉर्डिंग है, वो भी अलग-अलग पर्सन्स के पास में है, तो हर एक वो प्रति क्या कहलाएगी, हर एक वो रिकॉर्डिंग क्या कहलाएगी, प्राथमिक साक्ष्य आपकी कहलाएगी। स्पष्टीकरण नंबर सात, जहां किसी इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल अभिलेख है, रिकॉर्ड रखे गए हैं, को किसी कंप्यूटर संसाधन में एक से अधिक भंडारण स्थान में भंडारित किया जाता है, ऐसा प्रत्येक स्वचालित भंडारण जिसके अंतर्गत अस्थायी फाइलें हैं तो प्राथमिक साक्ष्य कहलाती है। भाई एक ही फाइल की कॉपियां और भी कंप्यूटर में है, तो हर एक कंप्यूटर में वो एक जो फाइल है वो क्या कहलाएगी, प्राथमिक फाइल, प्राथमिक साक्ष्य आपकी कहलाएगी। ठीक है, तो ये सात स्पष्टीकरण आपके हो गए। अब दृष्टांत के माध्यम से समझिए क्या है। यह दर्शित किया गया है कि एक ही समय एक ही मूल से मुद्रित अनेक प्ले कार्ड किसी व्यक्ति के कब्जे में है, किसी व्यक्ति के कब्जे में है। इन प्ले कार्डों में से कोई भी एक अन्य किसी की भी अंतर्वस्तु का प्राथमिक साक्ष्य है, किंतु उनमें से कोई भी मूल की अंतर्वस्तु का प्राथमिक साक्ष्य नहीं है दोस्तों। तो एक ही समय में अगर एक ही मूल मुद्रित है, केवल सील लगी हुई है, तो एक दूसरे की वो अंतर्वस्तु की तो प्राथमिक साक्ष्य है, लेकिन मूल की प्राथमिक साक्ष्य नहीं है, ये कहना चाह रहा है। अब fast track test series APO के लिए हूबहू परीक्षा पैटर्न पर आधारित है दोस्तों। हिंदी और इंग्लिश की तैयारी आपको अच्छे से करनी है तो डिटेल वीडियो सॉल्यूशन के साथ में आपको मिल रहा है। पेपर से पहले 20 बार पेपर जैसी तैयारी, तो 50 में से 50 अंक अगर आपको चाहिए तो आप ये टेस्ट सीरीज ले सकते हैं।
ढंग से टेक्स्ट पढ़ने में नहीं आ रहा है, होगा होगी कुछ भी लगा देंगे।
सेक्शन नंबर 57 की हमने बात करी तो प्राथमिक साक्ष्य यानी कि Primary Evidence है, मींस द डॉक्यूमेंट इटसेल्फ। क्या होता है? Document itself produced for inspection of the court, inspection of the court आपका दिया हुआ है। तो यहाँ पे पर्पस भी पूछ सकता है भाई प्राइमरी साक्ष्य का पर्पस क्या होता है, तो इंस्पेक्शन ऑफ द कोर्ट। तो इसमें सेवन एक्सप्लेनेशंस है, उसको हम बारी-बारी से देखते हैं। Where a document is executed in several parts then each part is primary evidence for the document. Explanation number, evidence of the document.
वो डॉक्यूमेंट कुछ भी बोल रही है।
Where a document is executed in counterpart, each counterpart being executed by one or some of the parties only, then each counterpart is primary evidence as against the party executing it. तो counterparts हो गए, आपके पार्ट आ गया इसमें, वो सभी एक दूसरे की क्या है, Primary Evidence है। अब देखिए एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री, एक्सप्लेनेशन नंबर थ्री क्या कहती है, where a number of document, number of document are all made by one uniform process. एक यूनिफॉर्म प्रोसेस वाली बात करें, एक यूनिफॉर्म प्रोसेस से अगर वो गए हैं,
सबको एक ही बनाया है।
सबको एक ही प्रोसेस से बनाया है, as in the case of जैसे प्रिंटिंग हो गया, लिथोग्राफी हो गया, photography. Each primary evidence of the, of the contents है दोस्तों, contents of the rest, but where they are all copies of common original, they are not primary evidence of contents of the original. तो देखिए एक दूसरे का तो क्या है, प्राइमरी है, बट अगर हम पूरे कॉमन ओरिजिनल की हम बात करें तो उसके कंटेंट का Primary Evidence नहीं है। एक्सप्लेनेशन नंबर फोर क्या कह रहा है, वेयर एन इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल रिकॉर्ड की बात कर रहा है दोस्तों, is created, stored and such storage occurs simultaneously or sequentially in multiple files, multiple files, then each such file is primary evidence. तो किसी स्टोरेज में रखा हुआ है और उनके मल्टीपल्स बने और भी फाइल बनी हुई है, उनकी और भी कॉपीज हैं, तो हर एक कॉपी, हर एक फाइल क्या कहलाएगी, Primary Evidence कहलाएगी। एक्सप्लेनेशन नंबर फाइव, वेयर एन इलेक्ट्रॉनिक और digital record is produced from proper custody की बात कर रहा है, प्रॉपर कस्टडी में है, देन सच इलेक्ट्रॉनिक और digital record is primary evidence unless, शर्त क्या रख दी कि वो डिस्प्यूटेड नहीं हो, तब तक डिस्प्यूटेड है तब वो ली नहीं जाएगी।
एक्सप्लेनेशन नंबर सिक्स क्या कह रहा है? Where a video recording is simultaneously stored in electronic form and transmitted or broadcast or transferred to another, each of the stored recordings is क्या हो जाएगी? हर एक रिकॉर्डिंग Primary Evidence हो जाएगी। अब एक्सप्लेनेशन नंबर सेवन क्या कह रहा है? Where an electronic और digital record is stored in multiple storage, multiple storage spaces in a computer source resource, each such automated storage including temporary files is primary evidence. तो ये सेवन एक्सप्लेनेशन है। देखो आपके यहाँ पे जो डिजिटली की बात कर रहा है वो कहाँ से कर रहा है? फोर, फाइव, सिक्स और सेवन आपके इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल जो आपके रिकॉर्ड्स हैं उनकी बात करता है। ठीक है, तो देखिए इलस्ट्रेशन से हम समझ लेते हैं। A person is shown to have been in a possession of a number of placards, all printed at one time from one original. Any one of placards is primary evidence of the contents of com-, contents of any other, contents of any other, but no one of them is primary. कोई भी इनमें से Primary Evidence नहीं होगा of the contents of the original. Original के कंटेंट के क्या नहीं होंगे, वो Primary Evidence नहीं होंगे। एक दूसरे के तो प्राइमरी हो सकते हैं, बट जो ओरिजिनल है उसका Primary Evidence नहीं हो सकता है। तो दोस्तों ये आपके Primary Evidence की बात थी, और एपीओ की भी आपकी बहुत जल्द वैकेंसी आने वाली है, तो उम्मीद है, तो जुडिशरी है, कंप्लीट कोर्स आपको दिया जा रहा है। तो दोस्तों अभी तो मौका है आपके पास, समय है कि हम हमारी गलतियों को किस तरह से हमें याद करना है। अभी तो हम धीरे-धीरे हमारी गाड़ी को पटरी पर ला सकते हैं, फिर स्पीड बढ़ाएंगे तो फिर मजा ही कुछ और है दोस्तों। ठीक है, तो कंप्लीट कोर्स के साथ में टेस्ट सीरीज, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स आपको करवा रखे हैं, उसके प्लेलिस्ट आपको दी हुई है तो वो आप ले लीजिए। एमसीक्यूज आपको करवाए जाएंगे पूरे अच्छे से, एक ही प्रयास में कैसे सफल हो इसके बारे में हम आपको पूरी बातें बताएंगे, क्या गलती आपसे हो जाती है, कैसे गोला गलत भर जाता है, सारी बातों को हम बताएंगे इसमें। ठीक है, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो आप लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और भी अपने दोस्तों को कि नया एक्ट आपको पढ़ाया जा रहा है। UMMEED LAW CLASSES के टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ सकते हैं, इनकी पीडीएफ आपको वहीं पे अवेलेबल हो जाएगी। और साथ ही साथ में UMMEED CLASSES की ऐप को भी डाउनलोड कर लेना है दोस्तों, जो फ्री में मिल रहा है उनको तो ऐड कर ही सकते हो, केवल आपको ऐप ही तो डाउनलोड करना है और अपने आप को रजिस्टर्ड कराना है, और सारी चीज़ें आपको एक ही UMMEED CLASSES पे मिल जाएगी, चाहे वो हिंदी इंग्लिश हो, चाहे वो लॉ हो, चाहे कुछ भी हो। कोई भी आपका कोई ऐसा प्रश्न जो परेशान कर रहा है, इस नंबर पे आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और दोस्तों आपको फिर से मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं, और इसी के साथ में कि 2023 में आपकी नौकरी लगेगी, इन शुभकामनाओं के साथ में 2024 में आपकी नौकरी लगेगी। इन शुभकामनाओं के साथ में मैं लेती हूँ आप लोगों से विदा। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।